हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आपका भाई हाजिर हो चुका है और एक न्यू वैकेंसी का अपडेट्स के साथ। आज का जो हमारा वैकेंसी का जो अपडेट्स निकल के है वो cochin shipyard limited से निकल का है। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इसका अप्लाई करने का प्रोसेस, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैं आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। अगर आप हमारे चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। इस तरह का latest technical job notification, technical latest study material और interview tips आपका भाई आपके लिए लाता रहता है। तो चलिए अभी इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन में चलते हैं। जैसे कि मैं अभी cochin shipyard limited का जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन में हूँ, जैसे कि इसको पब्लिश किया गया है, आप देख सकते हैं पाँच फरवरी को इसको पब्लिश किया गया है। और यहाँ पे जो आपको देख रहे हैं, आपका जो सिलेक्शन प्रोसीजर रहने वाला है, वॉक इन interview आपका सिलेक्शन प्रोसीजर रहने वाला है। और अभी जो इसका जो पोस्ट निकला गया है, वर्कमैन का पोस्ट निकला हुआ है। और ये जो पोस्ट है ये कॉन्ट्रैक्ट बेस में आपका पोस्ट रहने वाला है। थ्री ईयर का आपका ये जो कॉन्ट्रैक्ट रहने वाला है। काफ़ी अच्छा वैकेंसी निकला हुआ है, लेकिन इसको फ्रेशर कैंडिडेट इसको अप्लाई नहीं कर सकते। मिनिमम आपको यहाँ पे जितना भी पोस्ट निकला है आपको दो साल का एक्सपीरियंस यहाँ पे मैंडेटरी मांगा गया है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं जो प्रोजेक्ट असिस्टेंट जो कॉन्ट्रैक्ट बेस में रहने वाला है, जो mechanical मांगा गया है, जो mechanical का दो पोस्ट है। और इसमें आपका जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपके पास थ्री ईयर का डिप्लोमा इंजीनियरिंग इन mechanical में होना चाहिए। अगर आप mechanical इंजीनियरिंग से डिप्लोमा किए हैं तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन इसमें जो वर्क एक्सपीरियंस मांगा गया है टू ईयर का एक्सपीरियंस मांगा गया है। अगर आपके पास shipyard कंपनी से अगर कोई भी अगर इंजीनियरिंग या गवर्नमेंट कंपनी से भी अगर आप कॉन्ट्रैक्ट बेस में भी आपके पास अगर टू ईयर का एक्सपीरियंस है तो आप इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट पोस्ट की बात कर लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे क्वालिटी इंस्पेक्शन का जो वैकेंसी निकला हुआ है, इसका भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का बात कर लेते हैं। यहाँ पर भी आपको डिप्लोमा मांगा गया है mechanical इंजीनियरिंग से। और यहाँ पे एक्सपीरियंस का बात कर लेते हैं, यहाँ पर भी टू ईयर का एक्सपीरियंस मांगा गया है। अगर आपके पास स्टील स्ट्रक्चरल वेल्डिंग से भी अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट जो वैकेंसी का बात कर लेते हैं, next vacancy quality inspection machinery का है। यहाँ पर भी आपके पास अगर diploma mechanical से किए हुए हैं तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर भी टू ईयर का एक्सपीरियंस मांगा गया है। नेक्स्ट वैकेंसी है quality inspection valve and piping का। यहाँ पर भी डिप्लोमा ही मांगा गया है mechanical से। यहाँ पर भी दो पोस्ट रखा गया है और इसका लिए भी जो हमारा एक्सपीरियंस मांगा है टू ईयर का एक्सपीरियंस मांगा गया है। नेक्स्ट वैकेंसी का देख लेते हैं, क्वालिटी इंस्पेक्शन पेंटिंग, इसका भी जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का बात कर लेते हैं, इसमें mechanical ही मांगा गया है। देखा जाए तो डिप्लोमा का मैक्सिमम mechanical इंजीनियरिंग से ही मांगा गया है। और एक यहाँ पे वैकेंसी देख लेते हैं क्वालिटी इंस्पेक्शन electrical का, ये electrical कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास diploma electrical से किए हैं तो आप इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें भी जो एक्सपीरियंस मांगा गया है टू ईयर का एक्सपीरियंस मांगा गया है। नेक्स्ट जो वैकेंसी है हमारा फेब्रिकेशन असिस्टेंट वेल्डर, यहाँ पे आईटीआई वाले इसको अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास आईटीआई है वेल्डर ट्रेड से तो आप इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं।
यहाँ पे भी जो एक्सपीरियंस मांगा गया है, यहाँ पे थ्री ईयर का एक्सपीरियंस मांगा गया है। अगर आप आईटीआई वेल्डर ट्रेड से किए हुए हैं और आपके पास थ्री ईयर का अगर एक्सपीरियंस है तो आप इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे और एक वैकेंसी है जो आउटफिट असिस्टेंट फिटर, यहाँ पे आईटीआई फिटर वाले इसको अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर भी जो मिनिमम एक्सपीरियंस मांगा गया है थ्री ईयर का एक्सपीरियंस मांगा गया है। नेक्स्ट और एक वैकेंसी है जो मूरिंग एंड स्काफोल्डिंग असिस्टेंट का, यहाँ पे जो अठारह पोस्ट है और यहाँ पे अगर आपके पास अगर टेंथ प्लस आईटीआई है और तीन साल का एक्सपीरियंस, आईटीआई यहाँ पे sheet metal worker, fitter, pipe plumber और ओनली फिटर जो किए हुए हैं वो इसको अप्लाई कर सकते हैं। आपका जो यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसीजर रहने वाला है, यहाँ पे आपका walk in interview selection procedure रहने वाला है। और यहाँ पे डेट दिया गया है पंद्रह से सत्रह फरवरी के बीच में आपको वहाँ पे वॉक इन interview के लिए जाना है। जो यहाँ पे उनका एड्रेस भी दिया गया है, Kochi shipyard limited Mumbai ship repair unit, जो आपको यहाँ पे एड्रेस देख सकते हैं। इन एड्रेस में जाके आपको पंद्रह से सत्रह के बीच में वहाँ पे interview अटेंड करना है। यहाँ पे सैलरी पैकेज का बात कर लेते हैं। जैसे कि मैं आपको बता दिया था, आपका जो थ्री ईयर का कॉन्ट्रैक्ट बेस में रहने वाला है, आपका यहाँ पे फर्स्ट ईयर जो रहेगा चौबीस हज़ार चार सौ रहेगा, सेकेंड ईयर आपका पच्चीस हज़ार एक सौ और थर्ड ईयर जो आपका रहेगा पच्चीस हज़ार नौ सौ। और यहाँ पे आपको कॉम्पेंसेशन पर एक्स्ट्रा आवर आप अगर ओ टी ओ टी करते हैं तो आपको वहाँ पे एक्स्ट्रा पैसा भी दिया जाएगा पाँच हज़ार एक सौ रुपये, यानी कि देखा जाए तो आपका लगभग तीस हज़ार के आसपास यहाँ पे आपका सैलरी बन के आ जाएगा। और यहाँ पे आपको पी एफ और ई पी एफ का भी यहाँ पे फैसिलिटी दिया जाएगा। और यहाँ पे अगर एज क्राइटेरिया का बात कर लेते हैं तो यहाँ पे अगर थर्टी ईयर तक मतलब तीस साल तक इसको अप्लाई कर सकते हैं और S C S T candidate को यहाँ पे एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। यहाँ पे सिलेक्शन मेथड का भी बात कर लेते हैं। आप जब वहाँ पे जाएंगे वॉक इन interview के लिए, वहाँ पे आपका रिटन टेस्ट लिया जाएगा और यहाँ पे कौन कौन से सब्जेक्ट से आपका रिटन टेस्ट लिया जाएगा वो भी देख, देख सकते हैं। पचास मार्क आएगा, जनरल इंग्लिश दस मार्क, क्वांटिटेटिव एटीट्यूड दस मार्क और रीजनिंग आपका यहाँ पे पाँच मार्क आने वाला है। और पार्ट बी में आपका जो स्किल टेस्ट भी यहाँ पे लिया जाएगा। यहाँ पे मिनिमम पास मार्क आपका थर्टी थ्री परसेंट रख के आपको पास करना पड़ेगा। और अलग पोस्ट के लिए जैसे कि असिस्टेंट वेल्डर और आउटफिट असिस्टेंट के लिए यहाँ पे उनका सिलेबस अलग रखा गया है। जैसे कि आईटीआई मार्क उनका ट्वेंटी परसेंट रहेगा और objective type question thirty thirty percent रहेगा और प्रैक्टिकल फिफ्टी परसेंट रहेगा, यानी कि टोटल हंड्रेड परसेंट वहाँ पे उनका रहने वाला है। यहाँ पे नेक्स्ट देते हैं जैसे कि मोसरिंग और स्काफोल्डिंग के लिए वहाँ पे part A practical test eighty percent रहेगा और फिजिकल टेस्ट ट्वेंटी परसेंट। तो यहाँ पे सबके लिए जो सिलेबस रखा गया अलग अलग वहाँ पे इनके लिए सिलेबस रखा गया है। यहाँ पे वॉक इन interview के लिए देख सकते हैं, जैसे कि आप अगर प्रोजेक्ट असिस्टेंट के लिए अगर आप वहाँ पे जाते हैं सिलेक्शन के लिए तो यहाँ पे आपको पंद्रह फरवरी के लिए पंद्रह फरवरी को जाना है और यहाँ पे आप डे, डेट और टाइम देख सकते हैं। नेक्स्ट जो अगर आपको फैब्रिकेशन असिस्टेंट वेल्डर और आउटफिट असिस्टेंट फिटर पाइपिंग के लिए अगर अप्लाई करते हैं तो आपको वहाँ पे सोलह फरवरी को जाना है। और नेक्स्ट जो आप देखते हैं जो मूरिंग एंड स्काफोल्डिंग असिस्टेंट के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं वहाँ पे सत्रह फरवरी को आपको जाके वहाँ पे वॉक इन interview को अटेंड करना है।
आपको interview के टाइम में कौन कौन सा जो यहाँ पे सर्टिफिकेट का ज़रूरत पड़ेगा उसका भी बात कर लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ और सेल्फ अटेस्टेड यहाँ पे कॉपी ऑफ आधार कार्ड का यहाँ पे self attested copy, self attested of certificate, जैसे कि आपका टोटल यहाँ पे जो क्वालिफिकेशन का सर्टिफिकेट, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट का वहाँ पे ज़रूरत पड़ेगा। अगर आप S C S T candidate है तो आपको यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट भी ज़रूरत पड़ेगा। आशा करता हूँ मेरा इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा होगा। अगर इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस तरह का latest technical job notification, technical latest study material और interview tips आपका भाई आपके लिए लाता रहता है।